हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रितुरा और आप सभी का स्वागत है माय रेसिपीज़ की किचन में। आज हम बनाएंगे Kesar Pista Kulfi. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें और रेसिपी पसंद आती है तो लाइक करना ना भूलें। तो चलिए बनाने के लिए शुरुआत करते हैं Kesar Pista Kulfi. तो हमने इसे बनाने के लिए एक लीटर दूध लिया है और उसे तब तक कि हमने बॉईल किया है जब तक कि वो आधा ना रह जाए। तो हमने यहाँ पे दूध को अच्छे से बॉईल कर लिया है और जब वो आधा रह जाए तो उसमें हमने कर दी है आधा कप शक्कर ऐड। तो एक लीटर को घटाने के बाद में हमने उसमें ऐड की है आधा कप शक्कर। तो अगर आप ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो कम या ज़्यादा क्वांटिटी कर सकते हैं, बट आधा कप शक्कर इसमें काफ़ी हो जाती है और काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है इससे भी। तो हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब आप थोड़ा सा दूध निकाल लेंगे। जब शक्कर अच्छे से घुल जाती है उसके बाद ही हमें थोड़ा सा दूध निकाल लेना है एक बाउल में। तो यहाँ हमने थोड़ा सा बाउल में दूध निकाल लिया है और अब इसमें ऐड करेंगे मिल्क पाउडर। तो यहाँ मैं इस बड़े चम्मच से तीन चम्मच मिल्क पाउडर इसमें ऐड कर रही हूँ। तो ये रहा पहला, ये दूसरा चम्मच और जो ये है बचा हुआ ये तीसरा चम्मच है। तो हमने पूरा इसमें ऐड कर लिया है और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मिल्क पाउडर अच्छे से मिक्स हो गया है और अब इसमें ऐड करेंगे हम कॉर्नफ्लोर। तो यहाँ मैं ढाई चम्मच कॉर्नफ्लोर ऐड करूँगी। ये पहला चम्मच, ये दूसरा चम्मच और कटोरी में जो है वो आधा चम्मच। तो इस तरीके से ढाई चम्मच हमने ये कॉर्नफ्लोर लिया है और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमने गर्म दूध में कॉर्नफ्लोर और जो मिल्क पाउडर है वो इसलिए मिक्स किया है क्योंकि ये गर्म दूध में इसमें गांठें नहीं पड़ती हैं। और अभी हमने जो मिश्रण तैयार किया है इसे थोड़ा-थोड़ा हम डालेंगे दूध में और फ्लेम को बिल्कुल कम रखना है। और जब आप इसे ऐड करते हैं तो इसे मिक्स करते हुए भी रहना है हमें। तो इसे लगातार इसी तरीके से मिक्स करेंगे और डालते चलेंगे उसमें दूध। तो यहाँ हमने पूरा मिश्रण दूध में मिक्स कर लिया है और ये दूध हमारा काफ़ी गाढ़ा होते चल रहा है। तो हम अभी इसमें ऐड करेंगे कुछ फ्यू ड्रॉप्स हम इसमें केसर जो कलर होता है, तो केसर फूड कलर मैंने यहाँ पे लिया है और छः से सात बूंद इसमें ऐड कर लेना है। अगर आप इसे फूड कलर नहीं डालना चाहते हैं तो उसे स्किप कर सकते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
और जब ये काफ़ी गाढ़ा हो जाता है तो फ्लेम को ऑफ़ कर लेना है और नीचे उतार लेंगे और इसे अभी थोड़ा सा अच्छे से चला लेंगे ताकि ये थोड़ा ठंडा हो जाए। तो मिश्रण काफ़ी गर्म है। तो इस वक्त हमें इसमें ऐड कर लेना है जो पिस्ता है। हमने पिस्ते को छोटे-छोटे पतले टुकड़ों में काट लिया है। तो अभी हम इसमें ऐड करेंगे पहले इलायची पाउडर। तो यहाँ आधा चम्मच इलायची पाउडर डाल दिया हमने और साथ में डालेंगे कटे हुए पिस्ता। हमने Kesar Pista Kulfi बना रहे हैं इसलिए हमने इसमें बाकी के ड्राई फ्रूट्स नहीं डाले हैं, सिर्फ और सिर्फ हमने इसमें पिस्ता और इलायची पाउडर डाल दिया है। और अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा केसर। तो बिल्कुल थोड़ा सा डालना है, बिल्कुल एक पिंच डालना है केसर के रेशे। तो हमने केसर भी डाल दी है और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद में इसे अच्छे से ठंडा कर लेना है हमें मोल्ड में डालने के पहले। तो आपको अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ मुझे आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी, और आप जब ट्राई करते हैं तो उसका फीडबैक मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताइए। और अभी जब ठंडा हो जाता है मिश्रण तो हमने इसमें मोल्ड में डाल दिया है। तो हमने पूरे मोल्ड में मिश्रण को डाल दिया है और अब इसके ऊपर हम लगाएंगे फॉइल। तो फॉइल पेपर हम इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि इसमें जब हम इसे फ्रीज़र में डीप फ्रीज़ करेंगे तब जो बर्फ़ होती है वो इसके अंदर नहीं जमेगी और ये बहुत अच्छे से सेट हो जाएगा। और अब हम इसमें डाल देंगे आइसक्रीम स्टिक्स। तो बिल्कुल छोटा सा हमने कट लगा लिया है और उसमें डाल दी है आइसक्रीम स्टिक। तो इसी तरीके से सब में हमने आइसक्रीम स्टिक्स डाल दी हैं, तो रेडी हैं। और अभी इसे हम ओवरनाइट के लिए रख देंगे फ्रीज़र में ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। तो यहाँ ओवरनाइट हमने इसे रख ली है और आप देख सकते हैं नेक्स्ट मॉर्निंग मैंने जब इसे निकाला तो ये बहुत अच्छे से सेट हो गई है। तो हमने इसे अनमोल्ड कर लिया। तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसे लगी, और साथ में नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ में बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिले। और please like, subscribe and share my recipe. Thank you.